तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको अमेरिका में ये दिखाता हूँ कि यहाँ पे लोग कैसे कैसे घरों में रहते हैं। यहाँ पे बहुत सारे घर ऐसे हैं जिनको Mobile home कहा जाता है, मैन्युफैक्चरिंग होम कहा जाता है, कॉन्डोस कहा जाता है, टाउन हाउस कहा जाता है और हाउस भी कहा जाता है। आज मैं आप लोगों को जहाँ पे लेके आया हूँ, इस एरिया में जितने भी आप लोगों को मैं घर दिखाऊंगा, ये सारे के सारे घर Mobile home के नाम से जाने जाते हैं। यहाँ पे पर्टिकुलर सब लोगों को अपनी गाड़ी पार्क करने के लिए एक पर्टिकुलर स्पेस मिलती है और सब घरों के बाहर इलेक्ट्रिकल पैनल लगे होते हैं। उसके साथ साथ लोगों को यहाँ पे गार्डनिंग का बड़ा अच्छा शौक है। उस गार्डनिंग के शौक के साथ साथ लोगों को अपने घर के बाहर गाड़ी कोई भी आदमी रोड की लेन में खड़ा नहीं करता। लोग अपनी गाड़ी हमेशा अपने घर के अंदर ही पार्क करते हैं। ये देखिए, यहाँ पे ये जो Mobile home है, ये Mobile home यहाँ पे थ्री बेडरूम और टू बाथरूम के साथ होते हैं। कुछ का तो इनका बैक यार्ड होता है, कुछ का तो इनके यहाँ फ्रंट यार्ड होता है। पर इसको जो बनाने का तरीका है, अंदर से ऑलमोस्ट सबका एक रहता है। और सबसे अच्छी बात आज मैं आप लोगों को इस बारे में बताता हूँ कि अमेरिका के बहुत सारे लोगों को Mobile Homes के बारे में तो आइडिया है, पर इंडिया में रहने वाले लोगों को Mobile home के बारे में आइडिया नहीं है। जिनको आइडिया नहीं है, मैं उनको ये बताना चाहता हूँ कि जो लोग भी अमेरिका में रहते हैं, जो बहुत ज़्यादा बड़ा घर परचेज करने की नहीं सोच पाते या जो महंगा घर नहीं ले पाते, वो लोग क्या करते हैं, वो ऐसे ही Mobile Homes को परचेज करते हैं। इसमें भी दो तरह की शर्त होती है। पहली शर्त ये होती है कि आप जब ये टाउन हाउस की बजाय या आप Mobile house खरीदते हो, उस Mobile house में आपकी एज जो है या तो 55 से प्लस होनी चाहिए, ताकि अगर आप 55 से प्लस हैं तो आप इस कम्युनिटी में आ सकते हैं। और दूसरा, उसमें किसी भी एज के लोग आ सकते हैं। दो तरह के घर होते हैं, पहला जिसमें 55 प्लस एज होनी चाहिए, दूसरा जिसमें कोई भी एज का बंदा अपनी फैमिली के साथ यहाँ पे आ सकता है। अलग अलग Mobile home अलग अलग लोगों के लिए बनाए होते हैं, जिसमें आप देखेंगे सभी एक तरफ अलग साइड से और दूसरी तरफ अलग साइड से, दोनों तरफ से बनाए होते हैं। और यहाँ पे आपको हर चीज़ की फैसिलिटी मिलती है सिवाय एक चीज़ के। ये Mobile home आप परचेज कर सकते हैं और वो area to area, city to city, state to state vary करता है कि ऊपर नीचे हो सकते हैं। क्योंकि क्योंकि यहाँ पे कैलिफोर्निया के अंदर इन्होंने जो Mobile home है वो उनकी वैल्यू एक लाख पचास हज़ार से शुरू होके वो पाँच पाँच लाख रुपए तक भी पहुँचती है। इसमें इनको क्या क्या फैसिलिटी मिलती है वो उसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊँगा। पहले मैं आपको ये बताता हूँ, जो ये अभी आपके सामने ये आप घर देख रहे हैं, सारे Mobile home है, वो सिर्फ और सिर्फ इनको ये प्रॉपर्टी मिलती है। आपने बिल्कुल सही सुना, ये जो प्रॉपर्टी मिलती है जिसमें इनके थ्री बेडरूम या फोर बेडरूम और तो दो बाथरूम और तीन बाथरूम हो सकते हैं, गैराज होता है। पर टेक्निकली जो ये लोग खरीदते हैं इस जगह को, उनको सिर्फ ये हाउस मिलते हैं, Mobile house जी, उनको ये लैंड नहीं मिलती इतने पैसे में। मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि कहीं आपके दिमाग में आए कि इतने पैसे में तो आपको लैंड भी साथ में मिल जाएगी। अमेरिका में इन्होंने ये बड़ा अच्छा तरीका कर रखा है कि जो बंदा नहीं अफोर्ड कर सकता हाउस रेंट को, अपना घर ले सकता है, थोड़े पैसे लगा के अपना घर लेना चाहता है, वो लोग क्या करते हैं, वो लोग यहाँ से अपना घर Mobile home के तौर पे परचेज कर लेते हैं। जो लोग Mobile home के तौर पे परचेज करते हैं उनको लैंड के लिए पैसे पे करने पड़ते हैं। जो ये सारा स्ट्रक्चर है, स्ट्रक्चर तो आप लोगों ने परचेज कर लिया कि मैं इतने पैसे दे के मैं ये प्रॉपर्टी मैं अपने नाम पे करवा लूंगा, पर जो इसकी लैंड है वो कैलिफोर्निया गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट इनसे हमेशा एक लैंड एक्वायर करने के जो प्रॉपर्टी होती है, जो है लैंड एक्वायर करने के पैसे जो है वो उनको चार्ज करते हैं हर महीने। और उसमें एक और चीज़ आपको बताता हूँ, इसमें हर चीज़ की फैसिलिटीज इंक्लूड रहती है। यहाँ पे इनको साफ सफाई करने की खुद जरूरत नहीं पड़ती, सिर्फ अपने घर की बाउंड्री के आसपास इनको साफ सफाई करनी पड़ती है। अदरवाइज अगर आप देखें तो यार यहाँ रोड पे कितनी सफाई है। यहाँ पे जो ये Mobile house होते हैं, इन्होंने एक कंपनी के साथ टाई अप किया होता है, उस कंपनी के कुछ लोग आके इसमें पूरा सफाई करके जाएंगे, पूरी सफाई अच्छे तरीके से करके जाते हैं। जो इनमें नाम है एच ओ ए का, हाउस ऑफ एसोसिएशन जो होती है, उन एसोसिएशन के जो आदमी आते हैं वो थोड़े पैसे से चार्ज करके, वो अप्रोक्सीमेटली वेरी करता है स्टेट टू स्टेट। मैं आपको एक बार फिर से बताऊं, क्योंकि यहाँ पे 20 डॉलर 25 डॉलर से चार्ज करने के बाद कुछ लोग यहाँ पे 800 850 से डॉलर से भी ज़्यादा एच ओ ए फीस चार्ज कर रहे हैं। वो इन्हीं चीज़ों के लिए है कि आपको साफ सफाई अच्छे से, से मिलेगी, मेंटेनेंस आपकी सब कुछ अच्छे से होगी। कल को कोई भी आपके यहाँ अपार्टमेंट के अंदर या Mobile house के अंदर किसी भी चीज़ की कोई ज़रूरत पड़ती है, आपकी कोई ऐसा अप्लायंसेस जो आप अपने घर पे यूज़ कर रहे हो वो उसे आप अगर ख़राब हो जाता है तो वो उसे ख़राब चीज़ों को भी ठीक करवा के देने वाले होते हैं, उनको रिपेयर कराने होते हैं। तो ये तो थी बात मोबाइल हाउसेस के बारे में। आज मैंने आपको ये मोबाइल हाउसों के बारे में बताया कि लोग इसमें कैसे कैसे अपने तरीके करते हैं।
अगली बार बात करेंगे और ज़्यादा हाउसेस की जिनको हम लोग टाउन हाउस और साथ में कॉन्डोज भी बोलते हैं। शुक्रिया दोस्तों।